जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मीतू अपने channel be perfect with MEETU SHUBHAAYU में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ और ईश्वर से आप सबकी खुशहाली की कामना करती हूँ। सो, दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाली हूँ because day by day ये जो प्रॉब्लम है बढ़ती जा रही है और right now this is the right time इस प्रॉब्लम को uh, कम करने का, इसका ट्रीटमेंट लेने का। वो है हमारी प्रॉब्लम विटामिन डी। विटामिन डी की प्रॉब्लम, जैसे कि आप सबने सुना होगा कि बहुत ज़्यादा दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। बेसिकली हाउसवाइफ्स में ये प्रॉब्लम ज़्यादा पाई जाती है। उसका एक रीज़न होता है कि वो घर के कामों में इतने बिजी रहती हैं, ड्यू टू हाउस होल्ड वर्क्स और लाइक घर का देख रेख में इतना बिजी रहती हैं, वो बाहर कम निकल पाती हैं, तो उनको विटामिन डी पूरा नहीं मिल पाता है, उनकी बॉडी में ज़्यादा कमियां पाई जाती हैं एज कंपेयर टू मैन और चिल्ड्रन। राइट now मैं अभी की बात नहीं कर रही, अभी तो कोविड की वजह से हम सब ही घर में हैं, लेकिन मैं एक जनरल बात कर रही हूँ कि जनरली जब आ, सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा या रह, रह रहा था आज से पहले, तो सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है विटामिन डी की वो हाउस वाइफ्स में पाई जाती है। रीज़न मैंने आपको बता ही दिया है, तो आज मैं आपसे इसी बारे में बात करूंगी कि आप विटामिन डी का मुफ्त में इलाज कहाँ से कैसे करा सकते हैं, घर बैठे, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है और वो बहुत ही इफेक्टिव है। उसको पर्सनली मैं भी यूज़ करती हूँ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सो, दोस्तों, जैसे कि आपको पता है विटामिन डी की जिनको प्रॉब्लम है, मैं भी सफ़र कर चुकी हूँ पहले ये प्रॉब्लम, तो इसके कुछ थोड़े बहुत सिम्टम्स मैं आपके साथ शेयर करने चाहूँगी। लाइक बॉडी में पेन होता है, मसल्स में पेन होता है, हड्डियां जहाँ जॉइंट्स होते हैं वहाँ पेन होता है। मेरी तो इवन ये जो ये पाम होती है इसमें भी इतना ज़्यादा पेन रहने लगा था कि मुझसे आटा भी नहीं मरता था, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी। तो फिर मैंने डॉक्टर से कंसल्ट करा, डॉक्टर साहब को लगा कि शायद आ, कुछ उन्हें जो भी लगा तो उन्होंने मेरा विटामिन डी और एक दो टेस्ट और कराया तो उसमें मेरा विटामिन डी कम निकला। तो उसके लिए उन्होंने मुझे कुछ ट्रीटमेंट दिया, लाइक थ्री मंथ्स का उस समय ट्रीटमेंट था। दैट uh, इज मुझे वीक में एक टैबलेट खानी होती थी विटामिन डी की। ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस में मैं आपको बता रही हूँ। तो वो मैंने थ्री मंथ्स खाई तो मेरे को काफ़ी आराम मिल गया, मैं ठीक हो गई। लेकिन it's not a permanent solution कि एक बार मैंने दवाई खा ली बाद में मैं ठीक हो जाऊंगी, ये दोबारा रिपीट भी हो सकती है, हो भी जाती है। तो इसका फिर मैंने फाइनली सॉल्यूशन निकाला कि भाई कुछ ऐसा मतलब सॉल्यूशन निकाला जाए जिससे ये प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो जाए और दवाइयों का इंटेक भी ना करना पड़े। तो मैंने क्या करा, सर्दियों में धूप थोड़ा, गर्मियों में थोड़ा बाहर निकलना शुरू करा, लाइक थोड़ी बहुत देर जितना मैं बियर कर सकूं किसी भी काम के बहाने से या ऐसे, जिससे कि सूरज की रोशनी, यस, Sun is the most कहते हैं ना main source of vitamin D. हम धूप प्रॉपर लेते हैं कुछ टाइम के लिए डायरेक्ट तो हमारे अंदर विटामिन डी की कमी कहीं हद तक ठीक हो जाती है। इसके लिए हमें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। It's natural and फ़ायदा नहीं करेगा तो आपको नुकसान भी नहीं करेगा। और बात रही जिनके घरों में बालकनियाँ वगैरह पे धूप नहीं आती है या ग्राउंड फ्लोर का घर है तो वो थोड़ी देर बाहर निकल के या छत पे जाके या आसपास कोई घर के पास पार्क हो, वहाँ पे जाके धूप का सेवन लाइक धूप में थोड़ी देर ज़रूर बैठें। और मैं ये वीडियो अभी इसलिए बना रही हूँ because गर्मियों में पॉसिबल नहीं होता कि हम धूप में बैठें, लेकिन सर्दियों में धूप में बैठना बहुत अच्छा लगता है। बॉडी में एक एनर्जी भी आ जाती है और साथ में विटामिन डी की कमी को हमारे ये कहीं हद तक कंट्रोल रखता है, कम करता है। और बहुत से लोगों में तो क्या बहुत थोड़ी होती हैं तो वो कंप्लीट हो जाती हैं। अब सेकंड क्वेश्चन हमारे मन में ये आता है कि हम विटामिन डी के लिए धूप में ही क्यों बैठे? हम कुछ ऐसे vitamin D sources of food हम खा सकते हैं जिससे कुछ ऐसे खाने की कुछ चीजें कुछ भी हो जिसमें विटामिन डी हो, लेकिन हम एक नेचुरल सी अगर एक बहुत कॉमन सी बात हम सोचें कि मान लीजिए पर्टिकुलर किसी वेजिटेबल या फ्रूट में आ, आ, मुझे पता है कि विटामिन डी बहुत भरपूर मात्रा में होता है, मतलब मुझे मिल सकता है वहाँ से, लेकिन अगर हम इसका बहुत क्या कहते हैं ना कि प्रैक्टिकली हम इसको सोचें कि वो जो हमारी जो सब्जियाँ हैं, फल हैं, वो भी तो कैसे उगाए जा रहे हैं, वो भी क्या रात को उनमें इंजेक्शन, पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स इतने ज्यादा यूज होते हैं और रात को इंजेक्शन लगाते हैं, सुबह हमारे फल इतने बड़े बड़े पक्के तैयार हो जाते हैं, फिर वो मार्केट में आते हैं और हम लोग परचेज करते हैं, खाते हैं। तो कहने का मतलब है जिन फ्रूट्स वेजिटेबल्स में हम सोच रहे हैं जिनको खाने से हमें विटामिन डी मिलेगा, लेकिन उन्हें जब नेचुरल जब वो वही रात को आर्टिफिशियल तरीके से उगाए जा रहे हैं, पकाए जा रहे हैं, तो जब उन्हें ही धूप नहीं मिल रही है तो हमें उसमें से विटामिन डी कहाँ मिलेगा। ये एक बहुत छोटी सी बात है लेकिन सोचने वाली है। मुझसे एक बार किसी ने मुझे समझाई थी तो ये मेरे दिमाग में क्लिक कर गई थी कि काफी हद तक वो बात बिल्कुल ठीक है कि जब वहीं नहीं मिल रहा है, उन फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को ही रात को आर्टिफिशियल तरीके से पकाया जा रहा है, तो हमें से उन, हमें उनमें से विटामिन डी कहाँ मिलेगा। तो मेरे कहने का मतलब है अभी सर्दियाँ हैं तो this is the right time कि हम धूप में जितना हम बियर कर सकें, जितना हम टाइम निकाल सकें उतना हम धूप खाएँ, धूप में बैठें। छोटे बच्चे, बड़ा बड़ा पूरी फैमिली धूप खाए, और छोटे बच्चों के लिए तो बहुत जरूरी है धूप। हाँ, लेकिन दो तीन चार चीजों का आपको ध्यान रखना होगा, वो मैं आपको बताती हूँ। लाइक धूप में आप बैठे तो ऐसे नहीं कि ठंड बहुत ज्यादा है, आपने चार पाँच लेयर अच्छे से पहनी है फिर आप धूप में बैठे। कोशिश करें कि धूप डायरेक्ट आपकी बॉडी पे लगे, मतलब जितनी कम से कम कपड़ों की लेयर एक या दो मैक्सिमम। और वैसे भी जब हम धूप में बैठे तो हमें अच्छा लगता है कि हमें जरूरत नहीं होती कि हम तीन तीन चार चार लेयर पहने। तो कहने का मतलब है कि जितनी ज्यादा कम लेयर होंगी आपके जो क्लॉथिंग की आपके शरीर पे होंगी, उतनी अच्छी धूप डायरेक्ट धूप आपके शरीर पे लगेगी, ये जरूर लीजिए। और सेकंड थिंग इस बात का ध्यान रखिए कि जिस दिन हवा चल रही है, अब धूप तो बहुत अच्छी है, लेकिन कई बार सर्दियों में क्या होता है धूप के साथ साथ बहुत ठंडी, जिसे कहते हैं ना शीतलहर, वो चलती है, तो उस समय धूप को आप अवॉइड करिए। हम कहते हैं कि नहीं हमें तो धूप ही खानी है, विटामिन डी चाहिए, हवा चल रही है चलने दो, नहीं, वो इतनी धूप हमें फ़ायदा नहीं देगी, उससे ज़्यादा जो शीतलहर चल रही है, और स्पेशली छोटे बच्चों के लिए, हम सोचते हवा चल रही है, उन्हें कैप वैप अच्छे से रैप करके बिठा लिए, भाई धूप तो लग रही नहीं। वो जो शीतलहर बॉडी पे लगेगी, हिट करेगी, उससे क्या ठंड लगने के चांसेस होते हैं। तो मेरे कहने का मतलब है धूप में आप उस दिन खुल के अच्छे से टाइम स्पेंड करिए जिस दिन धूप बिल्कुल खुली हुई हो, ठंडी हवा शीतलहर साथ में नहीं चल रही हो। जितना टाइम आप बैठ सकते हैं, जितना टाइम आप दे सकते हैं। अब बात आती है कि भाई बहुत से लोग ये सोचते हैं, स्पेशली हम हाउसवाइफ, कि भाई धूप में बैठ रहे हैं, टाइम खराब होगा, इतने में तो मेरा और काम निमट जाएगा। लेकिन कुछ ऐसे चीजें हैं, काम है जो धूप में बैठ के आप धूप भी खा सकते हैं, निपटा सकते हैं, लाइक हरी सब्जियां। सर्दियों में हरी सब्जियां बहुत ज्यादा आती हैं, लाइक मेथी, पालक, मटर, इन सबको आप बैठ के धूप में छील सकते हैं, साफ कर सकते हैं, तो आपका टाइम भी यूटिलाइज हो जाएगा, धूप भी लग जाएगी और काम भी निमट जाएगा, और आपको ये नहीं लगेगा कि मेरा एक घंटा वेस्ट हो गया है, मैं एक घंटा अपने लिए कहाँ से निकालूं। नेक्स्ट, जिन लोगों को म्यूजिक सुनने का शौक है वो अपने हेडफोन्स लगा के या ऐसे मोबाइल में भजन, कीर्तन, म्यूजिक जो भी पसंद है वो लगा के बैठ सकते हैं। क्योंकि जनरली क्या होता है, धूप में अगर हम एकदम सन्नाटे में बैठे हैं अकेले तो टाइम काटना क्या मुश्किल हो जाता है, वो बहुत भारी लगता है, और पाँच दस मिनट हम बैठते हैं फिर हम उठ के चल देते हैं। तो ज्यादा से ज्यादा टाइम स्पेंड करने के कुछ छोटे तरीके हैं। या फिर आप ग्रुप में जब बैठते हैं, दो तीन चार जन होते हैं तो कुछ अपनी अच्छी बातें होती हैं, हंसी मजाक की, कुछ घर गृहस्थी की बातें होती हैं, तो वो टाइम हमारा धूप में स्पेंड हो जाता है। तो मेरे कहने का मतलब है, धूप खाने का मतलब ये नहीं कि आप पांच मिनट धूप में गए और वापस आ गए। कोशिश करिए जितना मैक्सिमम टाइम आप आधा घंटा एक घंटा आप स्पेंड कर सकते हैं धूप में, वो करिए। और धूप जरूर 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 लीजिए सर्दियों में, because again ये विटामिन डी का मुफ्त में इलाज है और is the best source of vitamin D. तो यही थी दोस्तों मेरी आज की एक छोटी सी वीडियो। मैं भी धूप बराबर खाती हूँ धूप में, तो आप भी कोशिश करिए अगर आप टाइम निकाल सकते हैं, अगर आपको विटामिन डी की कमी है। और ये चीज और, ये नहीं है कि विटामिन डी की कमी मुझे है तो मैं ही खाली धूप खाऊंगी, फ्यूचर में ना हो इसके लिए भी आप खा सकते हैं, और छोटे बच्चों के लिए तो ये बहुत ही हेल्पफुल होती है। तो आप धूप में जरूर बैठिए, थोड़ा विटामिन डी लीजिए और अपनी बॉडी को एनर्जेटिक करिए, बीमारियों से दूर रखिए। तो यही थी दोस्तों आज की एक छोटी सी वीडियो आपके साथ, मेरा मन था शेयर करने का सो मैंने करी। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स करिएगा, सब कुछ अच्छा लगे तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करिएगा। और अगर चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली आपके पास पहुंचती रहे। हाँ दोस्तों एक बात और, अगर आपने मुझे एफबी और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करा है, अगर आप चाहें तो वहां से मुझे फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक जो है आपको मिल जाएगा। ये आपको एक इन्फो, मतलब एक इन्फॉर्मेशन देने की कि शायद ये आपके हेल्प कर सके। सो दोस्तों फिर मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।